इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्व की इंग्लिश के short story short story में छोटी कहानी के चैप्टर वन अध्याय एक है, जिसका नाम the gold watch है, जिसे, जिसका अर्थ होता है सुनहरी घड़ी, जिसके राइटर PONJIKKARA RAPHY जी हैं। PONJIKKARA RAPHY जी ने यह बहुत ही शानदार कहानी लिखी है, जिसका नाम है सुनहरी घड़ी। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर के पैराग्राफ टू को शुरू करते हैं। इससे पहले मैंने पैराग्राफ वन को पढ़ा दिया है, तो उसके बारे में हम आपको अंत से अंत में बताएंगे कि किस तरीके से आपको वो वीडियो मिलेगा। तो देर न करते हुए पहले हम चलते हैं पैराग्राफ टू पर। इससे पहले के पैराग्राफ ने शंकु ने बताया कि वह जो कार्यालय था, जब दोपहर का समय होता था तो सभी लोग नाश्ते के लिए जाते थे और कमरा पूरी तरीके से खाली हो जाता था। और उस कमरे में एक मेज रखी हुई थी, उस मेज के बीच में एक किताब रखी हुई थी और किताब के ऊपर उस अधिकारी की सोने की जंजीर वाली और सोने की घड़ी, जिसमें सोने की जंजीर लगी हुई थी, वह सोने की घड़ी रखी हुई थी। तो और उस घड़ी के एक बगल में कुछ मोटे कागजात थे और एक बगल में एक कलम थी और एक स्याही की दवात थी। तो उसके आगे अब फिर से शंकु, ये PONJIKKARA RAPHY जी बता रहे हैं शंकु के माध्यम से। तो देखिए क्या लिखते हैं, open the window, open means खोलो, द विंडो मीन्स खिड़की को, ओपन द विंडो खिड़की को खोलो, and stretch out your hand, and stretch out और फैलाओ, योर हैंड मीन्स अपने हाथों को, about a foot, about means लगभग, ए फुट मीन्स एक foot, and you can pick up it, pick it up, and और you can pick it up और आप इसे पिक इट माने उठा सकते हो, अप मीन्स ऊपर, and you can pick it up और आप इसे ऊपर उठा सकते हो। ओपन द विंडो खिड़की को खोलो, and stretch out your hand और अपने हाथों को फैलाओ, अबाउट ए फुट लगभग एक foot, and you can pick it up और आप इसे ऊपर उठा सकते हो। ओपन द विंडो खिड़की को खोलो और अपने हाथों को एक फुट, लगभग एक फुट फैलाओ और आप इस घड़ी को उठा सकते हो, अर्थात इसे उठा सकते हो। Everyone is out for lunch, everyone means प्रत्येक लोग, इज आउट बाहर गए होते हैं, फॉर लंच मीन्स नाश्ते के लिए। Everyone is out for lunch प्रत्येक लोग बाहर नाश्ते करने के लिए गए होते हैं। Nobody will know, nobody means कोई भी व्यक्ति, विल नो नहीं जान पाएगा, नो बडी कोई भी व्यक्ति नहीं, विल नो मीन्स जान पाएगा। ओपन द विंडो खिड़की को खोलो, and stretch out your hand about a foot और लगभग एक फुट अपने हाथों को फैलाओ, and you can pick it up और आप इसे उठा सकते हो। Everyone is out for lunch प्रत्येक लोग भोजन करने के लिए बाहर गए होते हैं। नो बडी विल नो कोई भी जान नहीं पाएगा। Shanku remembered his efforts, Shanku ने रिमेम्बर्ड में याद किया, हिज एफर्ट्स में अपने प्रयासों को, शंकु में शंकु ने रिमेम्बर्ड में याद किया, हिज एफर्ट्स में अपने प्रयासों को।
Shanku remembered his efforts, Shanku ने अपने प्रयासों को याद किया। His cowardice, अपनी कायरता को, कावर्डाइस मीन्स अपनी कायरता या अपनी डरपोकता को। एंड his vacillation, and और his vacillation अपनी हिचकिचाहट को। During the past few days, during the past few days, past means क्या, बीते, फ्यू डेज मीन्स कुछ दिनों की, बीते कुछ दिनों की, क्योंकि कुछ दिनों पहले से ही वह घड़ी को चुराने का प्रयास कर रहा था। तो वही PONJIKKARA RAPHY जी लिख रहे हैं कि Shanku remembered his efforts, Shanku ने अपने प्रयासों को याद किया, his cowardice अपनी कायरता को, एंड his vacillation और अपनी हिचकिचाहट को, during the past few days बीते कुछ दिनों की। He had never seen anyone there at that time, he had never seen उसने किसी को भी नहीं देखा था, एनी वन मीन्स किसी को भी नहीं, there means वहां पर, एट that time means उस समय पर। He had never seen anyone there at that time, उसने there means वहां पर, उसने वहां पर उस समय किसी को भी नहीं देखा था। एंड एट और फिर भी, ही हैड बीन अफ्रेड और फिर भी, ही हैड बीन अफ्रेड वह डरा हुआ था। He had never seen anyone there, उसने वहां पर किसी को भी नहीं देखा था। एट that time उस समय, उसने उस समय वहां पर किसी को भी नहीं देखा था। एंड एट और फिर भी, ही हैड बीन अफ्रेड वह डर चुका था। ही हैड बीन अफ्रेड में वह डर चुका था। ही हैड ट्रेम्बल्ड वह कांप रहा था। एंड फेल्ट ब्रेथलेस और बिना सांस के अपने को महसूस कर रहा था, अर्थात उसकी सांसें बहुत ही धीमी गति से चल रही थी। तो ही हैड ट्रेम्बल्ड वह कांप रहा था, एंड फेल्ट ब्रेथलेस और निश्वास महसूस कर रहा था, या उसकी सांसें धीरे होती जा रही थी। That was why, या ऐसा क्यों था, that was why means ऐसा क्यों था। He had refrained from taking the watch every time, he had refrained, he had refrained means वह बचता था, रिफ्रेंड मीन्स बचता था, फ्रॉम टेकिंग द वॉच घड़ी को चुराने से, एवरी टाइम मीन्स प्रत्येक बार। That was why ऐसा इसलिए था, ही, ऐसा इसलिए था, वाई मीन्स क्योंकि, he had refrained from taking the watch वह घड़ी को लेने से बचता था, एवरी टाइम मीन्स प्रत्येक बार, वह घड़ी को चुराने से प्रत्येक बार बचना चाहता था या बचता था। It would not do to put if it off any longer, it would not do to put it off any longer, और इसे पुट it longer means लंबे समय तक, पुट it off means त्यागना, और इसे लंबे समय तक त्यागा नहीं जा सकता था, अर्थात उसे अब और देरी नहीं करनी चाहिए थी। तो it would not do to put it, put it off any longer, और उ-, अब उसे इसे लंबे समय तक त्यागना नहीं अच्छा था। If he thought any further, if यदि ही थॉट वह सोचेगा, एनी फर्दर मीन्स और ज़्यादा, या इसी तरीके से। If he thought any further, यदि वह इसी तरीके से सोचता रहा, he would not be able to do anything, he would not be able, able में समर्थ होना, तो he would not be able, वह समर्थ नहीं हो पाएगा, टू do anything, कुछ भी करने को। If he thought any further, यदि वह इसी प्रकार से सोचता रहा, एनी फर्दर मीन्स इसी प्रकार से, यदि वह इसी प्रकार से सोचता रहा, he would not be able to do anything, तो वह कुछ भी करने में समर्थ नहीं हो पाएगा। He might even blurt out his intention incidentally, he might even blurt, he means वह, ही माइट, ही माइट वह शायद, इवन मीन्स कभी, ब्लर्ट आउट मीन्स बदल दे, his intention means अपने इरादे को, इंसिडेंटली मीन्स अचानक। He might even blurt out his intention, वह ब्लर्ट आउट बदल दे, इंटेंशन मीन्स अपने इरादे को, इंसिडेंटली मीन्स अचानक। He might even blurt out his intention, शायद वह अपने इरादे को ही अचानक बदल दे। सो इसलिए he must take it tomorrow, he must वह अवश्य ही, टेक it इसे ले लेगा, टुमारो मीन्स आने वाले कल को। सो इसलिए he must take it tomorrow, वह इसे आने वाले कल को अवश्य ही ले लेगा। सपोज मानो कि he did not, वह ऐसा नहीं करता है। सपोज मानो कि या अगर, सपोज मानो कि ऐसा क्या होगा कि he did not, वह जब यह नहीं करेगा। फिर से देख लेते हैं। ओपन द विंडो, खिड़की को खोलो, and stretch out your hand about a foot, और अपने हाथों को एक फुट फैलाओ। ओपन द विंडो, खिड़की को खोलो, and stretch out your hand about a foot, और अपने हाथों को एक फुट फैलाओ। And you can pick it up, और आप इसे उठा सकते हो। किसको? घड़ी को। ओपन द विंडो, खिड़की को खोलो और अपने हाथों को लगभग एक फुट फैलाओ और आप इसे उठा सकते हो। Everyone is out for lunch, प्रत्येक लोग नाश्ता करने के लिए बाहर गए होते थे। नो बडी will know, और कोई भी जान नहीं पाएगा। शंकु रिमेंबर्ड his efforts, शंकु ने अपने प्रयासों को याद किया। His कावर्डाइस, अपनी कायरता को, एंड his vacillation, और अपनी हिचकिचाहट को, वैसिलेशन मीन्स हिचकिचाहट, एंड his vacillation, और अपनी हिचकिचाहट को, during the past few days, बीते कुछ दिनों की। Shanku remembered his efforts, Shanku remembered his efforts, Shanku ने अपने प्रयासों को याद किया। His कावर्डाइस, अपनी कायरता को, एंड his vacillation, और अपनी हिचकिचाहट को, during the past few days, बीते कुछ दिनों की। शंकु ने बीते कुछ दिनों की अपनी कायरता को, अपनी हिचकिचाहट को, अपने प्रयासों को याद किया। He had never seen anyone, he had never seen anyone, उसने किसी को भी नहीं देखा था। There means वहाँ पर। He had never seen anyone, उसने किसी को भी नहीं देखा था। देयर एट the time, वहाँ पर उस समय।
He had उसने दैट टाइम उस समय, उसने एट that time उसने उस समय there means वहाँ पर, उसने उसमें वहाँ पर नेवर सीन एनीवन कभी भी किसी को नहीं देखा था। तो he had never seen anyone there at that time उसने वहाँ पर उस समय किसी को भी नहीं देखा था। एंड एट और फिर भी ही हैड बीन अफ्रेड वह डरा हुआ था। एंड एट और फिर भी ही हैड बीन अफ्रेड वह डर चुका था। He had trembled वह कांपता, वह कांप रहा था। एंड फेल्ट ब्रेथलेस और उसकी साँसें धीमी हो जा रही थी। वह कांप रहा था और उसकी साँसें धीमी होती जा रही थी। That was why ऐसा इसलिए था क्योंकि ही हैड रिफ्रेंड वह बचा करता था फ्रॉम टेकिंग the watch घड़ी को चुराने से एवरी टाइम इस प्रत्येक बार। That is that was why ऐसा इसलिए था क्योंकि he had refrained from taking the watch every time वह प्रत्येक बार घड़ी को चुराने से बचा करता था। It would not do to put it it off any longer it would not do to put it off any longer और इसे लंबे समय तक त्यागना ठीक नहीं था। पुट it off means त्यागना एनी में से इसे any longer longer means any longer means लंबे समय तक एनी लॉन्गर मीन्स लंबे समय तक पुट it off means त्यागना या टालते रहना। It would not do to put it off any longer और इसे लंबे समय तक त्यागना अच्छा नहीं था। If he thought यदि वह सोचता एनी फर्दर यदि वह इसी प्रकार सोचता रहेगा एनी फर्दर मीन्स इसी प्रकार यदि वह इसी प्रकार सोचेगा या सोचता रहेगा he would not be able to do anything तो वह कुछ भी करने में समर्थ नहीं हो पाएगा। He might even blurt out his intention accidentally अब वह सोच रहा है he might वह शायद even blurt out his intention अपने इरादे को ही बदल दे। ब्लर्ट आउट बदलना इंटेंशन में इरादा इंसिडेंटली में से अचानक। He might वह शायद even blurt out his intention accidentally वह अचा, वह शायद अचानक अपने इरादे को ही न बदल दे। सो इसलिए he must take it tomorrow इसलिए वह अवश्य ही इसे आने वाले कल को ले लेगा। सपोज़ मानो कि he did not वह ऐसा नहीं करता है तो क्या होगा? आशा करता हूँ कि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। इसके अलावा आपसे हमारा एक विनम्र निवेदन है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो कृपया आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन दिखेगा, जिसे प्रेस करना या दबाना आप बिल्कुल ना भूलिएगा। इससे लाभ ये होगा कि इससे पहले मैंने क्लास ट्वेल्व की इंग्लिश के चैप्टर प्रोज के chapter one, chapter two, chapter three, chapter four, chapter five और इसके अलावा पोएट्री के chapter one, chapter two, chapter three को पढ़ा रखा है। तो सब्सक्राइब करने के बाद उन चैप्टर के videos आपको मेरे videos बॉक्स देखने के लिए आसानी से मिल जाएँगे। और बेल आइकन प्रेस करने का फ़ायदा ये होगा कि इस वीडियो के बाद मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उस वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगी और आप हमारे उस वीडियो को आसानी से देख पाएंगे। और इससे पहले मैंने the gold watch सुनहरी घड़ी, जिसके राइटर PONJIKKARA RAPHY जी हैं, जिसकी मैंने शुरू में बात की थी कि जो मैंने पहला वीडियो अपलोड कर रखा है जिसमें मैंने paragraph 1 पढ़ाया है, वो वीडियो आपको कैसे मिलेगा, तो मैं उस वीडियो की नोट, उस वीडियो की मैं लिंक यहाँ इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक की सहायता से उस वीडियो को आसानी से देख पाएंगे। अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आप मेरे videos बॉक्स में जाएंगे तब भी आपको वीडियो आसानी से मिल जाएगा। इसी के साथ thanks for watching my videos. We met soon. Thank you all of you.